नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewUTKARS IAS YouTube channel में। मध्यकालीन इतिहास की श्रृंखला को आगे बढ़ाएंगे, जिसके अंतर्गत आज हम dutch east India company के बारे में देखेंगे। देखेंगे dutch कहाँ से आए थे और कैसे आए थे, उनके बारे में देखेंगे और उनका उद्देश्य भारत में आने का क्या था, या अर्थात कहें कि एशिया की तरफ आने का उनका क्या मकसद था, उनके बारे में हम देखेंगे। तो आइए देखते हैं dutch east India company. आप इस वीडियो को देखने से पहले, इससे पहले मैंने तीन वीडियो बना चुका हूँ। इसके ऊपर मैंने सबसे पहले एक परिचय बताया था जो मैं MODERN HISTORY में पढ़ना था। उसके बाद मैंने बताया था आपको पुर्तगाली, पुर्तगाली के बाद आज हम बात करेंगे डचों के बारे में। तो आइए देखते हैं dutch east India company के बारे में, अर्थात डचों के बारे में देखेंगे कि आखिर dutch कैसे आए, कहाँ आए, उन सब के बारे में हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले याद रखिए, जो dutch थे वो कहाँ के निवासी थे। जो dutch थे वो रहने वाले थे नीदरलैंड के। नीदरलैंड मतलब हॉलैंड कहें या नीदरलैंड कहें, बात एक ही है, नाम चेंज हो गया है उसका, और इस ऑफिशियल तौर पे नीदरलैंड ही है, जिसकी राजधानी क्या है, एम्स्टर्डम है। तो मुख्य रूप से आप याद रखिए, मैप सबसे पहले मैं बता दूं आपको, मैंने मैप पीछे बना रखा है। इस मैप को आप बना लीजिए। इस मैप को बनाएंगे तो आपको चीज़ें थोड़ा सा मैप के जरिए समझने में थोड़ा आसानी हो जाएंगी। साथ में मैंने भारत का भी मैंने मैप बना रखा है, जिसमें मैंने प्रमुख जो इन्होंने फैक्ट्रियाँ स्थापित की डचों ने, उसके बारे में बताएंगे। और कुछ इसमें मैंने व्यापारिक मार्ग बताए हैं, और जो व्यापार वगैरह होता था या कहें कि उनकी जो यात्रा थी वो कैसे कैसे वो कहाँ से जाते थे, तो उनके बारे में बताएंगे। और मुख्य उनका जो केंद्र था डचों का शुरुआत में, तो सबसे पहले हम देखेंगे तो डचों का जो अन्य जो कंपनियां थीं उनका आकर्षण का केंद्र भारत रहा था, लेकिन जो dutch थे उनका जो आकर्षण का केंद्र अर्थात कहें जो व्यापारिक, जिनके उनके व्यापारिक उद्देश्य पूरे हो सकते थे, वो था ये इंडोनेशिया के आसपास का क्षेत्र, मसाला पुंज और ये पूरा का जो क्षेत्र है ये सब क्या था, ये इंडोने क्योंकि इंडोनेशिया की जलवायु जो थी वो काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं ह्यूमिड टाइप की थी, अर्थात कहें यहाँ पे तो गर्मी भी होती थी और खूब बरसात भी होती थी। इस वजह से क्या था, यहाँ पे मसाले वगैरह की खेती या कहें भूमध्य रेखी के आसपास के जो वनस्पतियाँ हैं यहाँ पे खूब फलती फूलती थी, इसलिए उनको ज़रूरत भी इसी चीज़ की थी। उनको चाहिए था क्या, मुख्य रूप से मसाला, मसालों में भी काली मिर्च वगैरह और भी जो भी चीज़ें हों जो, क्योंकि आप देखेंगे यूरोप में आपको कहीं पे भी उस तरीके का मौसम मिलता नहीं है जो उनको क्या कर सके कि जो उस तरीके का क्लाइमेट ना होने की वजह से, अर्थात ह्यूमिड क्लाइमेट या कहें कि जो भूमध्य रेखीय जो क्षेत्र का जो क्लाइमेट होता है भूमध्य सागरी, तो भूमध्य रेखीय जलवायु वाला क्षेत्र वो ना होने की वजह से उनको जो उस तरह की वनस्पतियां हैं उनको नहीं मिल पाती थी। इस वजह से वो आश्रित थे किस पर, भारत और ये इंडोनेशिया के क्षेत्रों पर। उस टाइम पे आप देखेंगे तो जो अफ्रीका यूएसए था या कहें कि अमेरिका था, उत्तरी या दक्षिणी अमेरिका, उनकी खोज वगैरह में उतनी ज़्यादा भी नहीं हो पाई थी, इसलिए आश्रित जो थे वो भारत की ओर ही थे। तो आइए देखते हैं, ये मैंने बताया है ये इंडोनेशिया वगैरह है और इधर क्या है भारत है और ये अफ्रीका है, ये अरब प्रायद्वीप है, ये भूमध्य सागर है। यहाँ पर मैंने कोई यूरोप का मैप बना दिया है। ये आप देखेंगे पुर्तगाल है, स्पेन है, फ्रांस है, ये यहाँ पर आप देखेंगे तो बेल्जियम पड़ेगा, बेल्जियम के जस्ट बगल में आप देखेंगे तो ये है नीदरलैंड। तो यहीं से या नीदरलैंड या कहें हॉलैंड, उत्तर सागर के पास में स्थित है। यह है नीदरलैंड, इसी को बोलते थे हॉलैंड, यही है dutch. तो यहीं से क्या होते हैं, इसी के पास में आप देखेंगे तो यही पड़ता है कोपेनहेगन या डेनिस, डेनिस या डेनमार्क के रहने वाले। अभी मैं आपके, अभी मैं इसी मैप में आप देख लीजिए ताकि आपको आगे चल करके जब मैं बताऊं तो आपको थोड़ी समस्या ना हो। यह है, जब मैं डेनिस बताऊंगा तो उसमें डेनिश ईस्ट इंडिया कंपनी, तो उसमें क्या होगा, ये डेनमार्क है, इसी के बगल में ये भी आगे चल करके भारत में आएंगे। लेकिन फिलहाल आइए देखते हैं नीदरलैंड। दरअसल अगर आप देखेंगे तो पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी के आसपास में क्या होता, खोजों का दौर काफ़ी बड़े से चलता चला जा रहा था। सब क्या कर रहे थे, एक दूसरे, मतलब आप देखें स्पेन हो, पुर्तगाल हो, अंग्रेज हो, ये सब क्या कर रहे थे, खोज पे खोज करते चले जा रहे थे। इसलिए वे डचों को भी ऐसा एहसास होता है कि कुछ खोज की जाए, क्योंकि उनकी जो आवश्यकताओं की पूर्ति है वो नहीं हो पा रही। काली मिर्च वगैरह के लिए उनको यूरोप के अन्य देशों पर निर्भर होना पड़ता था। इसी को देखते हुए उनको, क्योंकि इससे पहले जो वास्को डी गामा थे उन्होंने क्या किया था, भारत का मार्ग खोज लिया था, तो इसलिए डचों के लिए उतनी समस्या थी नहीं। उनको सिर्फ क्या करना था, उस मार्ग पे बस चलते जाना था ताकि वो भारत तक पहुंच सके। इसलिए जब डचों का जो पहला काफिला है या कहें कि जो व्यापारिक मार्ग से होते हुए जब ये आते हैं तो वो सबसे पहले हाउटमैन के नेतृत्व में है। ये पंद्रह सौ पंचानबे में हाउटमैन के नेतृत्व में पहला जो अभियान है वो भारत की ओर आता है। भारत के या इंडोनेशिया के सुमात्रा वगैरह के क्षेत्र में, ये सब इस क्षेत्र में अर्थात ईस्ट इंडीज अर्थात कहें कि इस एरिया में आता है। लेकिन वो क्या करते हैं उस दौरान, क्या करते हैं, कई सारी कंपनियां थी, क्या करती थी वो, क्या करती थी, बार बार करते हुए दौरा करती चली जा रही थी। पहले मान लीजिए एक आए, दो आए, तीन आए, इस तरीके से करीब पंद्रह दौरे वगैरह किए जाते हैं इस क्षेत्र में व्यापार को लेकर के। जैसे आप मान लीजिए कोई आप जगह देखते हैं, मान लीजिए आपको अपना ऑफिस बनाना है, कुछ देखना है, तो आप आसपास के एरिया को सर्च करते हैं, लोकेलिटी पता करते हैं कैसी है, ये सब चीज़ें आप पता करते हैं। उसी तरीके से ये भी आ रहे थे, तो यहाँ पे आप देख रहे थे, वो बार बार देख रहे थे कि कौन कौन सी जगह हैं जो जहाँ से वो व्यापार कर सकते हैं और जो उनकी आवश्यकता है उसकी पूर्ति वो जगह कर पाएगी कि नहीं कर पाएगी, इन सबको देख रहे थे। इसी को लेकर के क्या हुआ, इनको लगा कि जिस तरीके से पुर्तगाली ईस्ट इंडिया कंपनी, उसी तरीके से कंपनी की स्थापना की जाए। उसमें मैंने बताया कि पंद्रह बार क्या किया गया था, इस तरफ अर्थात भारतीय क्षेत्रों का दौरा किया गया था। इसके बाद में एक सोलह सौ दो में, सोलह सौ दो की जब स्थिति आती तो वहाँ पर क्या किया जाता है, वहाँ के जो संसद है वहाँ से एक प्रस्ताव पारित किया जाता है और कहा जाता है कि एक कंपनी की स्थापना की जाए जिसका नाम रखा गया United Dutch East India Company of Netherland. इसका नाम था United Dutch East India Company of Netherland, इसका नाम था, इसकी स्थापना की गई। लेकिन इसको कई सारी कंपनियों को मिला करके इस कंपनी की स्थापना की गई थी, लेकिन इसको कई सारे अधिकार दिए गए, अर्थात खुली छूट भी प्रदान कर दी गई। इसको छूट दी गई कि आप युद्ध कीजिए, आप विजय कीजिए, आप व्यापार कीजिए, ऐसी ऐसी छूटें जो थी पूरी तरीके से खुला दे दिया गया था इसको, ताकि ये क्या हो, ये 21 वर्षों तक का ये टाइप था, ये क्या किया जाए 21 वर्षों तक ये करेगी, आगे उसको एक्सटेंड कर दिया जाएगा, ऐसी बातें कही गई। तो 21 वर्षों तक व्यापारिक व्यापार युद्ध करने के अधिकार दिए गए पूर्वी जगत में। ऐसा नहीं था कि आप नीदरलैंड से निकले और बेल्जियम से भिड़ने लगे, ऐसा नहीं था। उनको जो आप युद्ध और व्यापार के जो क्षेत्र थे वो दिए गए थे भारतीय क्षेत्रों में, क्योंकि उससे पहले पुर्तगाली पूरी तरीके से स्टेबल हो चुकी थी और आप देखेंगे तो आगे चल के अंग्रेज भी हस्तक्षेप करने वाले थे, तो इस वजह से क्या क्या अधिकार वगैरह दे दिए गए। लेकिन इनका मुख्य व्यापारिक केंद्र जो था, अर्थात जो dutch थे उनका मुख्य व्यापारिक केंद्र था वो इंडोनेशिया था। इंडोनेशिया उनकी सभी आवश्यकताओं की पूर्ति करे दे रहा था। उनको खास तौर पे आप देखेंगे तो उनको पुर्तगालियों से लड़ना भी नहीं पड़ रहा था, क्योंकि आप देखेंगे कि इस क्षेत्र में मालाबार के तटों के क्षेत्र में पुर्तगाल पूरी तरीके से हावी थे। यहाँ पर आप ज़्यादा हस्तक्षेप नहीं कर सकते थे और dutch ईस्ट इंडिया कंपनी नई नहीं थी और ज़्यादा किसी से पंगे लेना भी नहीं चाह रही थी कि युद्ध की स्थिति ऐसी हो, इसलिए वो उसका जो मुख्य केंद्र था वो इंडोनेशिया का क्षेत्र ही था। लेकिन जैसे जैसे कंपनी बड़ी हुई और क्या हुआ, जो चीज़ें बड़ी होती चली जाती हैं उसमें क्या होता है, हस्तक्षेप होना शुरू हो जाता है और वो पूरे क्या करते हैं उसको पूरा अपनी कंपनी को एक्सपेंड करना चाह रहे थे ताकि और बड़े स्तर पर व्यापार किया जा सके। इसलिए वो भारत में भी आते हैं और सोलह सौ पाँच में 1605 में dutch नौसेना नायक है जिसका नाम है वादेहेग, एस्तादो वादेहेग बोलते हैं। वादेहेग क्या करता है, 1605 में मुसलीपट्टनम, मुसलीपट्टनम या मछलीपत्तनम बोलते हैं, आप देखेंगे ये रहा मुसलीपट्टनम या मछलीपट्टनम में पहली dutch फैक्ट्री स्थापित की जाती है। याद रखिएगा, पहली dutch फैक्ट्री मुसलीपट्टनम में स्थापित की जाती है। क्यों आप देखेंगे, आप फिर आपको थोड़ी दिलचस्पी लगेगी कि आखिर इस क्षेत्र में क्यों, इस क्षेत्र में आप कुछ नहीं, क्योंकि ये तो पूरा पुर्तगालियों के अधीन था, यहाँ पे यहाँ पे आप कुछ हस्तक्षेप नहीं कर सकते थे। इसलिए क्या करते हैं, पुर्तगालियों के अर्थात पुर्तगालियों से दूर पूर्वी तट पर क्या करते हैं, ये यहाँ पर फैक्ट्री स्थापित करते हैं मुसलीपत्तनम में, याद रखिएगा। दूसरी फैक्ट्री स्थापित की जाती है पेतोपल्ली में या निजामपत्तनम भी बोलते हैं, यहीं पे पड़ेगा निजामपत्तनम भी, जो विशाखापत्तनम के बगल में। तो ये याद रखिएगा, निजामपत्तनम में दूसरी फैक्ट्री स्थापित किया। 1605 में ही डचों ने क्या किया, अंबाया को जीत लिया। अंबायना क्या है, ये इंडोनेशिया का एक क्षेत्र यहीं पे पड़ेगा अंबायना, उसको ये क्या करते हैं, ये जीत लेते हैं। अंबायना को जीत लिया। अंबायना को जीत किससे रहे हैं, ये सब जीत रहे हैं किससे, पुर्तगालियों से। और, और क्या किया, मसाला पुंज पर भी अधिकार कर लिया। आप देख रहे हैं मसाला पुंज है ये, आप देखेंगे यहाँ पे कई सारे द्वीप पड़ेंगे, ये जावा है, सुमा, ये सुमात्रा है, ये जावा है, इसी के पास में आप देखेंगे सेले बीच है, और उसी के पास में कई सारे छोटे छोटे द्वीप हैं। उन द्वीपों का समूह जो है मसाला पुंज कहलाता है। कई आप देखेंगे यहाँ पर कई सारे मसाला पुंज है, आप देखेंगे तो मलाया मसाला पुंज है, और ये खैर ये वाला जो मसाला पुंज था काफ़ी ज़्यादा फेमस था। यहाँ पर कई सारे ऐसे पेड़ पौधे थे जिनसे मसालाओं की पूर्ति की जा सकती थी।
तो इसी को लेकर के क्या होता है कि मसाला पुंज पर अधिकार कर लिया, लेकिन आगे चल करके इनकी जो कह सकते हैं जो आवश्यकताएँ थी वो पूर्त नहीं, पूर्ति उनकी नहीं हो पा रही थी। इसलिए क्या किया इन्होंने बैटाविया अर्थात जकार्ता जो था उस पर अधिकार करके वहाँ पर बैटाविया नाम का नगर स्थापित किया। बैटाविया और कुछ नहीं है, बैटाविया ही बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, बैटाविया ही क्या है, बेटाविया ही जकार्ता है। तो यहाँ पर एक नया नगर स्थापित किया जकार्ता में। लेकिन आगे चल करके जैसे हम आगे और बढ़ते चले जाते हैं तो अंग्रेज भी उस टाइम पे आ चुके थे और अंग्रेज भी क्या कर रहे थे, अंग्रेजों की सेना जो थी काफ़ी ज़्यादा ताकतवर थी, उनकी नौसेना काफ़ी ताकतवर थी और वो सिर्फ व्यापार के उद्देश्य से वो आए भी नहीं थे, उनका उद्देश्य यहाँ पर शासन प्रशासन करना भी था। इस वजह से क्या हो गया कि लेकिन dutch जो थे वो सिर्फ क्या करते थे, सिर्फ व्यापार के उद्देश्य से आए थे। इसी को लेकर के अम्बाया में ही जापानियों एवं अंग्रेजों की हत्या कर दी गई। सबसे पहले याद देखिए 1623 में अम्बाया ही इंडोनेशिया में क्या हुआ कि डचों ने क्या किया, अंग्रेजों को और जापानियों की हत्या कर दी। लेकिन जब जापानियों और अंग्रेजों की हत्या कर दी गई तो बस यहीं से क्या होता है, मामला बदलने लगता है और यहीं पर जो जो ये क्षेत्र पुर्तगालियों से जीत रहे थे उनको अब अंग्रेज जीतना शुरू कर दिया और डचों को बिल्कुल फिक्स कर दिया था, तो उनको सीमित कर दिया। इस वजह से क्या हो गया, dutch सीधे धीरे सीमित होते चले गए। लेकिन अब यहीं पर बात यहीं पे ख़त्म नहीं होती कि dutch सीमित हो गए, dutch भी इतनी जल्दी तो जाने वाले थे नहीं, वो भी तो व्यापार करने के उद्देश्य से ही आए थे। लेकिन अब आगे देखना ये होगा कि वो अंग्रेजों के सामने कितना टिक पाते हैं। उसी को लेकर के 1605 में अब सबसे देखिए dutch जो हैं वो पुर्तगालियों से सब कुछ जीतते चले जा रहे हैं और डचों से अंग्रेज जीतते चले जा रहे हैं। मतलब पुर्तगाली से जीता किसने, डचों ने, और डचों से फिर जीत लेंगे अंग्रेज। तो देखिए ये पुर्तगाली से dutch जीतते चले जा रहे हैं और जितने जीत रहे हैं उनको फिर आगे अंग्रेज कैप्चर करते चले जा रहे हैं, बस यही हो रहा है। देखिए फिर 1656 में डचों ने सीलोन को जीत लिया। सीलोन अर्थात श्रीलंका को किससे जीत लेते हैं, सीलोन ये रहा। सीलोन में गाल्ले नाम का एक प्रमुख शहर है, आप देखेंगे मैप में डालेंगे मिल जाएगा। ये पुर्तगालियों का प्रमुख व्यापारिक केंद्र, सॉरी डचों का मुख्य व्यापारिक केंद्र था। यहीं से dutch क्या करते थे, व्यापार इस क्षेत्र के करते थे। तो सीलोन को इन्होंने जीत लिया, किसे जीता, पुर्तगालियों से। तो पुर्तगाली क्या हुए, सीलोन उनके हाथ से चला गया। 1671 में मालाबार के किलों को जीत लिया। 1671 में मालाबार के आसपास के किलों को पुर्तगालियों से जीत लिया। आप देखिए पुर्तगालियों की जो पुर्तगाली धीरे धीरे फिक्स होते चले जा रहे हैं उस जगह पे dutch आते चले जा रहे हैं, dutch आ गए। उसी काल में आप देखेंगे तो पुलिकट में, पुलिकट आप देखेंगे ये यहाँ पे पड़ेगा पुलिकट, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के पास में पुलिकट। पुलिकट में टकसाल में भगवान विष्णु अर्थात भगवान वेंकटेश्वर के चित्र वाले सोने के पैगोडा सिक्के भी जारी किए गए उसी काल में ही। अब उसके बाद में क्या हुआ, देखिए इसको, इस वाली लाइन को पहले पढ़िए। फिर जैसे जैसे ये कि मालाबार के तट में ये फैलते चले गए, उसी के काल में अब देखेंगे तो एक युद्ध होता है। जो युद्ध क्या होता है, 1741 में कोलोचेल युद्ध में, कोलोचेल युद्ध होता है जो उस युद्ध में क्या हुआ, त्रावणकोर के राजा मार्तंड वर्मा ने डचों को पराजित किया। सबसे अब देखिए, पहले पुर्तगालियों ने, पुर्तगालियों से डचों ने जीत लिया, अब डचों से फिर त्रावणकोर के राजा ने पूरी तरीके से डचों का सफाया कर दिया। और यहाँ पर डचों की बहुत करारी हार होती है इस युद्ध में, और इस युद्ध में dutch क्या होते हैं, लगभग मालाबार के तट से साफ हो जाते हैं, त्रावणकोर के राजा की विजय हो जाती है। उसके आगे चल करके फिर वेदरा का युद्ध हुआ। वेदरा का युद्ध अंग्रेजों और डचों के बीच में हुआ और वेदरा के युद्ध में dutch क्या हो गए, लगभग नाम मात्र के बच गए, उनको भी हटा दिया गया। लेकिन ऐसा नहीं था कि अभी पूरी तरीके से ख़त्म हो गए हो। फिर आगे चल करके अब देखेंगे तो 1825 में, 1814 में पहले 1814 में एक आंग्ल dutch संधि होती है। उस संधि में बात कही जाती है कि सबसे पहले आप याद रखिए, उस संधि के दौरान ये बात कही जाती है कि जो क्षेत्र आपके हैं वो आपके हैं, जो इंडोनेशिया को आप ले लीजिए, भारत को हमें दे दीजिए, ऐसी बातें उस संधि में कही जाती हैं। इस संधि की एक सीमा थी कि आप 1825 तक आप भारत को छोड़ देंगे, ऐसी बातें कही गई थी। तो 1825 में वैसे भी संधि खत्म हो गई। उस संधि के बाद में फिर एक समझौता होता है जिसमें कहा जाता है कि अंग्रेज और डचों के बीच में कि आप dutch जो हैं वो इंडोनेशिया ले लें और जो अंग्रेज हैं वो भारत को ले लें, ऐसी बातें कही जाती हैं उस संधि में। याद रखिएगा, dutch, आंग्ल dutch संधि में तो इंडोनेशिया वालों को दे दिया गया डचों को, और ये दे दिया गया किनको, भारतीय अर्थात अंग्रेजों को ये दे दिया गया। उसमें मैं जैसे मैंने बताया 1825 में डचों ने अंग्रेजों से संधि कर भारत इंडोनेशिया से अदला बदली कर ली थी, अर्थात अदला बदली यहीं से हो जाती है। लेकिन उस अदला बदली का भी कुछ खास परिणाम नहीं निकलता है। पूरी तरीके से क्या होता है इस क्षेत्र से, अब यहाँ से क्या होगा, पूरी तरीके से ये गायब हो गए, अर्थात dutch जो थे वो पूरी तरीके से यहाँ से गायब हो जाते हैं और यहाँ पर अधिकार हो जाता है अंग्रेजों का। नेक्स्ट वीडियो में हम अंग्रेजों की बात करेंगे। तो अब जब dutch जो थे वो सब इस क्षेत्र में बच गए थे, बाकी ये वाला क्षेत्र जो था पूरी तरीके से डचों के अलग हो गया था, dutch यहाँ पे नहीं बचे थे। अब यहाँ से क्या था कि आप देखिए ये जो मैंने मार्ग बताया है, यहाँ से आप आइए तो नीदरलैंड से वो निकलते थे और केप टाउन में रुकते थे। केप है, केप मतलब दक्षिणी, तो मैंने बताया कि केप क्या होता है कि कोई अंतिम बिंदु होता है, टाउन मतलब नगर। इस क्षेत्र में रुक करके खाना पीना वगैरह खाते थे, इस वजह से इसका नाम रख दिया गया केप मतलब अंतिम, अंतिम टाउन मतलब नगर, अंतिम नगर। यहीं से क्या करते थे, यहीं से रास्ता जो थे दो पार्ट में डिवाइड थे, एक गल्ले जाता था, दूसरा बटाविया जाता था। बटाविया का रास्ता आप देख रहे हैं ये है, लेकिन बटाविया से होते हुए भी गल्ले को ये जाते थे। गल्ले ये, आप देखेंगे तो ये गल्ले जो है वो श्रीलंका का प्रमुख शहर है गल्ले, तो ये याद रखिएगा। आगे चल करके इन ये मलक्का वगैरह पर भी अधिकार कर लेते हैं dutch वगैरह, तो खैर मलक्का पे अधिकार कर लेते हैं और यहाँ पे मलक्का, मलक्का पर भी अधिकार ये सब करते हैं, लेकिन सब इनके हाथ से निकल जाता है। लेकिन उन्हें कई सारी फैक्ट्रियां भी स्थापित की जिससे परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। और dutch सिर्फ यहाँ पर व्यापार करने के उद्देश्य से आए थे, शासन चलाने के उद्देश्य से नहीं आए थे। डचों ने भी क्या किया, यहाँ पर व्यापार तो किया, उनके साथ में कपड़ों का, सूती वस्त्रों का भी ये व्यापार खूब करते थे, ये भी इंपॉर्टेंट है। और इन्होंने फैक्ट्रियाँ कहाँ कहाँ पर स्थापित की, कोचीन थी, सूरत थी, कराईकल, नागपट्टनम, पुलिकट, मछलीपट्टनम, बालासोर, कासिम बाजार, पिपली, चिंसुरा। याद रखिएगा पुल-, पुलिकट को गेल्डिया का किला भी कहते थे। पिपली जो थी ये बंगाल में स्थापित पहली थी, तो ये सब याद रखिएगा, ये पटना में भी थी। तो इतनी थी जो डचों के द्वारा स्थापित फैक्ट्रियाँ वगैरह थी। नाम दोबारा मैं बता दूँ, सूरत, कोचीन, कराईकल, नागपट्टनम, पुलिकट, मछलीपट्टनम, बालासोर, कासिम बाजार, पिपली, चिंसुरा और पटना। चिंसुरा वर्तमान में अब देखेंगे तो बांग्लादेश में है। तो फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। ये था इंपॉर्टेंट टॉपिक जो मैंने बताया। इसको आप मैप बनाइए, मैप के साथ में इधर जो फैक्ट लिखे हैं उनको नोट कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है इनकी जो फैक्ट्रियाँ कहाँ कहाँ पे स्थापित की ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वेदरा का युद्ध पूछा जाता है, इसका सन पूछा जाता है सत्रह सौ उनसठ को, आप याद रखें, ये इंपॉर्टेंट है। बाकी पहला जो dutch अभियान था पंद्रह सौ पंचानवे में हाउटमैन के नेतृत्व में आया। डचों की पहली फैक्ट्री कहाँ स्थापित हुई, मछलीपट्टनम में स्थापित हुई। इससे परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है। दूसरा आप याद रखिए कि dutch east india company की स्थापना कब हुई, तो सोलह सौ दो में हुई थी। इससे पहले ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना हो चुकी थी। बस याद रखिएगा दोनों बातें, भारत में वो नहीं आए थे लेकिन उसकी स्थापना पहले वहाँ हो चुकी थी, तो ये याद रखिएगा। बाकी आप जो मैंने बताया उनको हल्का हल्का दिमाग रखिए, बाकी ज़्यादा और चीज़ें जो हैं वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, बस जो मैंने बताया चीज़ें समझने के पर्पज़ से मैंने बताया, इनको समझ लीजिए। बाकी जो मैंने बताया यही यही इंपॉर्टेंट है। तो फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो अपने मित्रों के साथ शेयर जरूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए पुनः एक बार आपका बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा।